हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में तो आज हम लोग सीखेंगे कि AutoCAD में हम लोग Clip Command का यूज कैसे करते हैं और किसी Object में हम लोग Boundary कैसे Decide करते हैं New Boundary उसे करने के लिए हमारे पास ये एक Figure है Image है जो कि हमने इसमें Import करा है और इसमें Clip Command का यूज कैसे करते हैं वो देखते हैं चलिए तो इसे करने के लिए सबसे पहले आपने Insert Option में क्लिक करना है और इस Reference Group में Attach के बगल में Second Option आपको दिखेगा Clip अब आपने करसर को वहाँ पे रखोगे तो यहाँ पे कह रहा है Clip a Block Externally Referenced File और View to a Specified Boundary क्लिक करेंगे और Object को Select करूँगा मैं यहाँ पे और New Boundary में Select करूँगा इसके बाद Delete Old Boundary Yes में क्लिक करूँगा और अब हम लोग को Boundary सेलेक करना है मैं Select करूँगा इसका Half और क्लिक करने के बाद ही यह Old Boundary delete हो जाएगा और यह हमारा आगया New Boundary अब इससे Edit कर सकते हैं आप Normal Image की तरह यहाँ पे Brightness बढ़ा सकते है Contrast Degrees Increase कर सकते है Background Remove कर सकते है Hide या Show कर सकते है या फिर आप चाहे तो Clip को Turn Off या On कर सकते है Select करने के बाद क्लिक करेंगे Clip में और यहाँ पे Option आएगा Turn On या Off आफ में क्लिक करेंगे तो यह पहली की तरह हो जाएगा Clip आपका Off हो जाएगा इस तरीके से आप Clip का यूज कर सकते AutoCAD में इस तरीके से हमारे पास Shotcut है C-L-I-P Enter Object को Select करेंगे New Boundary Yes, Crop करेंगे और यह हो गया दोस्तो इस तरीके से आप AutoCAD में क्लिक कमांड का यूज कर सकते हैं उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें कम्प्लीट बेसिक टू एडवांस एक्सल टुटोरियल के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें और इसी तरह बहुत सारे सौट्वेर कोर्सेस के लिए हमारे वेबसाइट maha gurus.com पे विजिट करें थैंक यू